सब्सक्राइब कीजे वैदिक जोतिष शैनल को और शाथ बैल आइकन भी दबा दी ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रही जैसंतो सिमा, दोस्तो स्वागत है आपका वैदिक जोतिस में, जानते हैं आज क्या कहती है आपकी रासियां, कैसा रहीगा आपका दिन, सुर्वात करते हैं आज के सुवेचार सी खुद को खुस रखिए, वा भी एक बड़ी चिम्मेदारी है, रिस्तो की डोर उनसे जोड़िये जो समय आने पर सहीयोग और प्यार दिखाए, ना कि उनसे जो आउकाद दिखाए, वक्त उसे काबिल बनाता है, जो वक्त को काबिल बनाता है, महनत का फल और समश्या का हल, देर से ही सही लेकिन मिलता जरूर है, आज का पंचांग, 18 जुलाए 2023 देन मंगलवार, सावन मास के शुक्लपक्च के प्रतिपदा तिथी, रातरी दो बच के 10 मिलट तक रहेगी, इसके उपरांद द्वीत्या तिथी प्रारम हो जाएगी, पुष्यनामक नक्षत्र, सुब साथ बचकर 58 मिलट तक रहेगी, आज का राहुकाल अर्था दिन का सबसे सुब सम्में, दोपहर तीन बचकर 46 मिलट से, पांच बचकर 27 मिलट तक रहेगा, आज का भिजीत महुरत अर्था दिन का सबसे सुब सम्में, सुबह 11 बचकर 58 मिलट से, 12 बचकर 52 मिलट तक रहेगा आज चंद्रमक करकराशी पर संचार करेगी और आज शूर्य भी करकराशी पर ही रहेंगी तुलारा से 18 जुलाई 2013 दिन मंगलवार यह समय दोस्तों के साथ हलका फुल का समय गुचानने के लिए बहुत अच्छा है कोई पार्टी करें या साम को मस्ती के सांथ बुचारें आप पार्टी की जान बने रहेंगे इस दोरान आप किसी ऐसे वैक्ति से भी मिलेंगे जिसकी रूचे आप जैसी होगी और वो आप जैसा कारे कलापों का आनन्द लेगा आपको अपनी चमता का अनुभाव भी होगा किसी रिष्टे का अंता आपकी जीवन में भौनात्मक घबराहट पैदा कर शकता है अकेला रहना मुश्किल तो है किन्तु यह आपके लिए अच्छा सिध होगा आत्मने रिक्षन का यह चड़न आपके लंबी ओधी तक मदद करेगा जिससे आपको धोखा धड़ी और छल से मुक्ति मिल सकती है अपने काम सी यात्रा अपने काम सी प्राप्त प्रतिष्ठा आपके आत्म विश्वास को बढ़ाती है अपने भविश्य की पहले से बनाईगे योजना आपको आने वाली समय में फैदा दिलाईगी प्रशिद्य दन और मिहमा की प्राप्ति होगी आज बहतरीन काम करना कल के लिए सबसे अच्छी तैयारी है और आपके कार्य में निपुर्णता ये दर्शाती है कि आप सही रास्ते पर है अकेले पन और तनहाई की भावना से बाहर आएं और परिवार के साथ कुछ पल बित्ताई नया आर्थिक करा नया आर्थिक ने नया अंतिम रूप लेगा और धना आपकी तरफ आएगा आपकी भरपूर उज्या और जबज्या सब उश्या सकरात्मक पर नाम लाएंगी वह घरेलों तनहाउदूर करने में मददगार रहेंगी प्यार का जजबा अनुभाव के परे है लेकिन आज आप परिवार की इस मदधूसी की कुछ जलक पास सकेंगी दिन अच्छा है आज के दिन अपके लिए आज के दिन अपने लिए समय निकालें और अपने कम्यों और खूबियों पर गौर फैर्माएं इसे आपके विक्तित्व में शकरात्मक परिवर्तन आएंगी बढ़िया खाना रुमानी पल और जीवन साथी का सांथ यही खास है आज अकेला पन काफी दिक्कत भरा हो सकता है खास तोर से उन दिनों में जब के आपके पास ज़्यादा कुछ करने के लिए ना हूँ इसे छुटकारा पानी की कोशिश करें और अपने दोस्तों के साथ थोड़ा समय वितित करें समाजी कत्व सुसाइटी संबंधित गतिवीधियों में आपका योगदा सराहनी रहेगा किसे भी काम को शुरू करने से पहले उसके रूप रेखा वश्य बनना है इससे समय अनुशार कारे संपन्न होते चाहेंगी नजदे के रिस्तेदारों का घर में आगबन होगा और उनके साथ संबंध मधूर होंगी परवार के लोगों का आपके लिए वैवार का ठोर क्यों बन रहा है ये समझना जरूरी है किसी वैक्ति के प्रभाव में आकर गलत निर्ना नाली जीवन में बढ़ रही नकरात्मक्ता दूर करें वर्तमान इस्थिती में धीरे धीरे सुधार आईगा आपकी किसी भी गलत काम में ना उलजी इस बात का ध्यार रखें अटके हुए कामों को आगे बढ़ानी के लिए प्रभाव शाली वैक्ति मदद करेंगे किसी भी यात्रा के दौरान बहुत ही सतर करेंगे ज़रत है कुछ न कुछ दिक्कते आईगी योजनाओं को किसी से शेयर ना करे वरना कारे रूप देने में कुछ दिक्कत होगी घर की जिम्मेदार्यों को नजर अंदाज करने के बज़े उन्हीं व्यवस्थत करने की कोशिश करें बात करते हैं लब लाइफ की आप अभी हाल ही में किसी के साथ रोमेंटिक रिष्टे में बंधी हैं वैसे आप इस वैक्ति को पहले से भी जानते हैं लेकिन उनकी कई कम्यों को देखकर आपको अब आश्चरी हो रहा है जो आपके सामने अब आई है वह आपके उम्मीदों को समझने और उन पर खरा उतरने की कोशिश में नाकाम रहा है आपको उसे को समय देना होगा धीरे धीरे ही सहीं लेकिं वह आपको जरूर समझना सुरू करेगा सितारों के नुशारा आपकी जीवन में एक long distance relationship रिस्ते की संभावना ही जिससे आपकी love life और भी रहश्यमय और romance हो जाएगी याद रखे आपका प्रेमी केवल आपसे समय और ध्यान की उम्मीद करता है अपनी कोशिशों से आप अपनी जिन्दगी में परिवर्टन ला सकते हैं अज़ा आपको जो सफलता मिलेगी उससे आप बहुतिक रूप से सुरक्षित मैसूस करेंगे और इससा आपके एक परिवार का भविश्य भी सुरक्षित होगा आपका जीवन साथी आपका ध्यान अपनी और आकरशित करना चाहेगा आशा फर काम में जान लगा दें इससा आपका कल बहतर बनेगा याद रखे प्रेम जीवन दोनों के विश्वास प्रेम और मेल जोल से आगे बढ़ता है बात करते हैं करियर की इसे खास के अलगाव से अजाब का दिन निरासा भरा हो सकता है किन्तो आप जल्द ही इस परिस्थिते से उभर जाएंगे विदेशों से मुलाकात और वैपार आपके करियर को नई दिसा दे सकते हैं फाल्तू व्याव या समान की खरिस से आज बच्छी अपने कारियों से कमाई प्रतिष्था आपको भौतिक सुरक्षा प्रदान करेगी इस समय आपके द्वारा बनाए गए वित्ति योजनाए आपको फायदा इस समय आपके द्वारा बनाए गए विस्तरित योजनाए आपको फायदा पुचा सकती है यास और प्रशिद्धी मिलने का भी योग है कल की तैयारी करने का सबसे अच्छा रास्ता है आज मेहनत करना आपकी युग गिता कोशल यह दर्शाती हैं कि आप हर कारे सोच समझ कर करती हैं अज़ा आपको छुपे हुई शत्रुश शौधान रहनी की जोरुत है यह वैक्ति आपकी साथ मित्रता पूर्ण भाव सा आपके साथ काम कर रहा है पर जैसे ही इतिहास अपने आपको दोहराता है यह वैक्ति प्रतिकार कर शकता है यह इसके विचार आपसे भिन हो शकती हैं अज़ाब के लिए ये अच्छा होगा कि आप अपनी सारे कार्यों का निस्पादन सही समय पर कर लिए ताकि काम का पूरा बोश ना रहे और आपको अपने मालिक की डाट ना सुननी पड़े बिशनेस में काम ज्यादा होने से विवस्था बनाय रखने में दिक्कते आएगी कार इस्थल पर अपने उपस्थिती बनाय रखें और पूरा ध्यान दे साज़ेदारी सम्मंदित वेविशाय में पारदर्शिता रखना बहुत जरूरी है ने बिशनेस संपर का बनाने से पहली नुकसान हानी का जरूर सोची फायदे नुकसान का जरूर सोची बात करते हैं सेहत की अपने सरीर के इस्थान पर मन को पुष्ट बनाने के बारे में सोची आप खुद को शालिक रूप से तो स्वस्था रखते ही हैं लेकिन इस प्रक्रिया में आप मन का ध्यान रखना भूल जाते हैं, जो बहुत परिश्रम करता है, अराम करें, कुछ ऐसे मरुरंजक क्रिया का लाब में भाग लें, जिसे आपका मन भी तरोताचा में असूस करें, हर रोज खूद को 15 मिलर जरूर दें, योगार ध्यान करें अपने मन को कई दिशाओं में भटकने देने की स्थान पर, अपने विचारों को एक जगह लगाने की कोशिश करें, आज का उपाए, सूरे की इस्थिती मजबूत करना चाहते हैं तो, आप तामबे के बरतनों का दान करें, दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर करना ना भू पुलिएगा, मिलते हैं अगली वीडियो में, जीवन में हमेशा सकरात्मक सुच के साथ आगे बढ़ती रहें, आपका दें शुग हूँ